इतिहास के पन्नों में हर दिन किसी न किसी खास घटना से जुड़ा होता है। ऐसे में छब्बीस मई के दिन भी कई बड़ी घटनाओं ने देश और दुनिया पर अपनी छाप छोड़ी। आज का दिन भारत की आंतरिक शक्ति के इतिहास में काफ़ी अहम है। इसी दिन उन्नीस सौ निन्यानवे में इसरो ने भारत, जर्मनी और दक्षिण कोरिया के तीन उपग्रहों को सफलतापूर्वक अंतरिक्ष की कक्षा में स्थापित किया था। देश दुनिया के इतिहास में छब्बीस मई की तारीख पर दर्ज अन्य प्रमुख घटनाओं का सिलसिलेवार ब्यौरा इस प्रकार है। आज के दिन सत्रह सौ उनतालीस में मुगल सम्राट मोहम्मद शाह ने ईरान के नादिर शाह के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए थे, जिसके बाद अफगानिस्तान भारतीय साम्राज्य से अलग हो गया था। अठारह सौ बाईस में आज ही के दिन नार्वे में चर्च में आग लग जाने के कारण एक सौ बाईस लोगों की जान चली गई थी। भारत के प्रसिद्ध क्रांतिकारियों में से एक छगनराज चौपासनी वाला का जन्म आज ही के दिन उन्नीस सौ बारह में हुआ था। दक्षिण भारतीय सिनेमा की मशहूर हास्य अभिनेत्री मनोरमा का जन्म आज ही के दिन उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ था। भारतीय जनता पार्टी के नेता सरताज सिंह का जन्म आज ही के दिन उन्नीस सौ चालीस में हुआ था। भारत की प्रसिद्ध सामाजिक कार्यकर्ता और राजनीतिज्ञ अरुणा रॉय का जन्म आज ही के दिन उन्नीस सौ छियालीस में हुआ था। आज ही के दिन उन्नीस सौ पचास में ब्रिटेन में पेट्रोल खरीदने पर लगी सीमा को खत्म कर दिया गया था। इससे पहले हर व्यक्ति को पेट्रोल खरीदने के लिए राशन कार्ड दिया जाता था। उन्नीस सौ सत्तावन में आज ही के दिन बम्बई में जनता बीमा पॉलिसी की शुरुआत हुई थी। बीजिंग ओलंपिक खेलों में भारत के लिए कांस्य पदक जीतने वाले पहलवान सुशील कुमार का जन्म आज ही के दिन उन्नीस सौ तिरासी में हुआ था। हिंदी साहित्य के प्रसिद्ध कथाकार, गीतकार, समीक्षक और राजनीतिज्ञ श्रीकांत वर्मा का निधन उन्नीस सौ छियासी में हुआ था। आज ही के दिन उन्नीस सौ सतासी में श्रीलंका सरकार ने जाफना में तमिल विद्रोहियों के खिलाफ अभियान छेड़ा था। उन्नीस सौ इक्यानवे में थाईलैंड में बैंकॉक के निकट एक विमान हादसे में दो सौ तेईस लोगों की जान चली गई थी। आज ही के दिन उन्नीस सौ अट्ठानवे में जापान ने दूसरे विश्व युद्ध के दौरान पचास हज़ार से ज़्यादा ब्रिटिश सिपाहियों को बंदी बनाया था, जिनमें से बारह हज़ार चार सौ तैंतीस की या तो मौत हो गई या उन्हें कैद में मार दिया गया था। उन्नीस सौ निन्यानवे में आज ही के दिन इसरो ने भारत, जर्मनी और दक्षिण कोरिया के तीन उपग्रहों को सफलतापूर्वक अंतरिक्ष की कक्षा में स्थापित किया था। आज ही के दिन उन्नीस सौ निन्यानवे में सौरव गांगुली और राहुल द्रविड़ ने श्रीलंका के खिलाफ एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच में तीन सौ अठारह रन की भागीदारी का विश्व रिकॉर्ड बनाया था। वर्ष दो हज़ार में आज ही के दिन दक्षिण लेबनान से इजरायली सुरक्षा बलों के हटने पर लाखों हिजबुल्लाह समर्थकों ने अपने नेता शेख हसन नसरुल्लाह के साथ विजय रैली निकाली थी। आज ही के दिन दो हज़ार सात में भारत और जर्मनी के बीच रक्षा समझौता संपन्न हुआ था। दो हज़ार आठ में आज ही के दिन उत्तर प्रदेश सरकार ने अनाज और खाद्य तेलों की स्टॉक सीमा तय करने के संबंध में अधिसूचना जारी की थी। आज ही के दिन दो हज़ार चौदह में नरेंद्र दामोदर दास मोदी ने भारत के पंद्रहवें प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली थी। पंजाब के दो बार पुलिस महानिदेशक रहे के पी एस गिल का निधन आज ही के दिन दो हज़ार सत्रह में हुआ था। आज के इतिहास में बस इतना ही। कल का इतिहास लेकर पुनः हाजिर होंगे। नमस्कार।